Hello friends, welcome back to my channel in cooking with Rekha Pahariya. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ Bread Gulab Jamun की बहुत ही शानदार recipe, वो भी एक सीक्रेट टिप के साथ। अगर आपको मेरी ये recipe पसंद आए तो प्लीज़ मेरे इस recipe को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो आइए recipe स्टार्ट करते हैं। Bread gulab jamun बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ली है छः मीडियम साइज़ की bread. अब सबसे पहले हमें bread की एजेस को अलग कर लेना है। Bread की एजेस को अलग करना बहुत ही ज़रूरी होता है ये जामुन बनाने के लिए, ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है। Bread की एजेस को अलग करने से हमारे जामुन जो है वो बहुत ही सॉफ्ट बनते हैं। ये देखिए कुछ इस तरह से हमें सारी bread के एजेस को अलग कर लेना है। ये देखिए मैंने सारी bread के एजेस को अलग कर लिया है। अब हम इसे छोटे-छोटे पीसेस में तोड़ लेंगे। ये देखिए मैंने सारी bread को छोटे-छोटे पीसेस में तोड़ लिया है। अब हम इसे मिक्सर में ग्राइंड कर लेंगे। मिक्सर में ग्राइंड करने के बाद हम इसे आटे की छलनी से छान लेंगे। आप इसे बिना छाने भी जामुन बना सकते हैं, लेकिन उससे आपके जामुन में क्रैक आने के चांस बहुत ज़्यादा होते हैं। तो यही वो सीक्रेट टिप है। अगर आप इसे आटे की छलनी के से छानते हैं तो आपके जामुन में क्रैक आने के चांस बहुत कम होंगे और आपके जामुन बहुत ही सॉफ्ट, बहुत ही अच्छे बनेंगे। ये देखिए मैंने इस तरह से bread के पाउडर को छान लिया है। अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे एक चम्मच milk powder, उसे मावे वाला टेस्ट देने के लिए। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहे तो milk powder को स्किप कर सकते हैं, लेकिन हो सके तो आप इसे ज़रूर डालें, इससे जामुन का टेस्ट बहुत ही बेहतरीन आएगा। ये देखिए मैंने milk powder को और bread पाउडर को दोनों को ही छान लिया है। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे हाथ से, हल्के हाथ से। और उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा-थोड़ा दूध। यहाँ पर दूध मैंने नॉर्मल टेम्परेचर पर ही लिया है। यहाँ पर आप कोई सा भी दूध ले सकते हैं, लेकिन आप दूध थोड़ा-थोड़ा करके ही ऐड करें और इसे बहुत ज़्यादा टाइट हाथों से न गूँथें। हमें एक बहुत ही अच्छा सा डो रेडी करना है। ये देखिए कुछ इस तरह से थोड़ा-थोड़ा दूध मैं ऐड करती जा रही हूँ। थोड़ी ही देर में आप देखेंगे कि हमारा जो डो है एक जगह इकट्ठा होने लगा है। ये देखिए कुछ इस तरह से हमारा डो जो है इकट्ठा हो जाएगा। बस अब हम इसे पाँच मिनट के लिए ढककर रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। तब तक हम चलते हैं गैस की तरफ, चाशनी बना लेते हैं। अब ये देखिए गाइज़, मेरे पास ये कल की चाशनी रखी हुई है, क्योंकि मैंने कल जलेबियाँ बनाई थी, तो बस मैं उसी चाशनी को यूज़ करने वाली हूँ। मैं बता देती हूँ कि मैंने ये चाशनी कैसे बनाई थी। एक कटोरी चीनी लेनी है आप लोगों को और उसके अंदर आपको दो कटोरी पानी जो है वो ऐड कर देना है और साथ ही उसमें एक से दो इलायची का पाउडर डाल देना है। और आपको चाशनी को सिर्फ इतना ही बॉईल करना है कि बस वो दोनों उंगलियों के बीच इस तरह से चिपक सके। आपको चाशनी के अंदर तार नहीं बनने देना है। अगर आपकी चाशनी के अंदर तार बन जाते हैं, अगर चाशनी गाढ़ी हो जाती है तो आपके जामुन जो है चाशनी को अच्छे से एब्जॉर्ब नहीं करेंगे, तो इस बात का आपको खास ध्यान रखना है।
अब पाँच से दस मिनट हो चुके हैं, हमारा डो भी जो है वो अच्छे से सेट हो चुका है। अब हम इसे अच्छे से मैश कर लेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसे दोबारा से। ये देखिए कुछ इस तरह से। बहुत ज़्यादा टाइट हाथ से हमें ये नहीं करना है, बहुत ही हल्के हाथ से ही इसे हैंडल करना है। आप चाहे तो यहाँ पर अपने हाथ को ऑयल या घी से अच्छे से ग्रीस कर सकते हैं, उसके बाद आप ये प्रोसेस करें। अब मैंने यहाँ पर हाथों को ऑयल से अच्छे से ग्रीस कर लिया है। आप चाहे तो यहाँ पर घी का भी यूज़ कर सकते हैं। अब हम इस डो को छोटे छोटे पीसेस में इक्वल पार्ट्स में तोड़ लेंगे। आप चाहे तो यहाँ पर कोई चम्मच वगैरह भी सेट कर सकते हैं ताकि आपके जामुन जो है वो बिल्कुल साइज़ में इक्वल हो। अब देखिए इस तरह से आपको एक पीस उठाना है और इस तरह से हथेलियों के बीच में गोल गोल जामुन का शेप दे देना है। देखिए हमारा जामुन कितना अच्छा, कितना प्यारा बना है। इसमें किसी भी तरह का कोई क्रैक नहीं है। आपको बिना क्रैक के सारे जामुन बनाकर इसी तरह से रेडी कर लेने हैं। ज़्यादा प्रेशर ना दे जब आप जामुन बनाएं, गोल गोल रोल करें। ये देखिए मैंने सारी बॉल्स रेडी कर ली है। अब मैंने यहाँ पर एक तरफ ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया था जब अपन जामुन बना रहे थे। अब मैंने ऑयल को यहाँ पर बहुत अच्छे से गर्म कर लिया है। अब जब आप जामुन ऑयल के अंदर डालते हैं उस टाइम आपको गैस का फ्लेम जो है बिल्कुल लो कर देना है। और एक बात का और आपको ख़ास ध्यान रखना है कि आपको सारे जामुन जो है एक साथ नहीं डालने हैं, एक एक करके कुछ सेकंड्स के स्पेस में आपको जामुन को डालना है। अगर आप सारे जामुन एक साथ इसके अंदर डाल देते हैं तो इससे आपका ऑयल का जो टेम्परेचर है वो एक साथ कम हो जाएगा, उससे आपके जामुन जो है वो ख़राब हो सकते हैं। अगर हाई फ्लेम पर आप सारे जामुन को डालते हैं तो आपके जामुन जो है बाहर से जल जाएंगे और अंदर से कच्चे रह जाएंगे। तो इसलिए आपको पहले ऑयल को अच्छे से कम कर देना है और जामुन डालते हुए आपको गैस का फ्लेम जो है बिल्कुल लो कर देना है। एक एक करके जब आप सारे जामुन ऑयल के अंदर डाल दें, ऑयल या घी के अंदर जो भी आप लेते हैं, उसके बाद आप जो है गैस का flame medium, low to medium कर सकते हैं। पूरे टाइम आपको गैस का फ्लेम लो नहीं रखना है, वरना आपके जामुन जो है ऑयल या घी के अंदर बिखर सकते हैं। इससे आपका घी या ऑयल जो है वो वेस्ट हो सकता है। अब मैंने यहाँ पर गैस का फ्लेम मीडियम कर दिया है। अब मैं इसे कंटिन्यू बिल्कुल हल्के हाथ से चलाते हुए जा रही हूँ और इसे जब तक चलाना है जब तक कि इसके ऊपर जो है हल्का सा गोल्डन कलर ना आ जाए। ये देखिए हमारे जामुन के ऊपर बहुत ही अच्छा सा गोल्डन कलर आ चुका है। अब ये बाहर निकालने के लिए बिल्कुल रेडी है। इससे ज़्यादा हम इसे नहीं फ्राई करने वाले, ये बिल्कुल परफेक्ट है। मैंने एक तरफ चाशनी को गर्म होने के लिए रख दिया है। आप जामुन को ठंडी चाशनी के अंदर बिल्कुल भी ना डालें। हमारी चाशनी जो है हल्की सी गुनगुनी गर्म होनी चाहिए। अगर आप ठंडी चाशनी के अंदर जामुन को डालते हैं तो हमारे जामुन जो है चाशनी को ऑब्जर्व नहीं करेंगे। बस जामुन बनाते हुए आपको इन्हीं छोटी-छोटी टिप्स एंड ट्रिक्स का ख्याल रखना होता है, तभी हम आपके जामुन जो है बिल्कुल परफेक्ट बनेंगे। जो भी छोटी-छोटी टिप्स एंड ट्रिक्स मैंने आपको बताई है, बस आपको उसे फॉलो करना है। आपके जामुन भी मेरे जामुन की तरह बिल्कुल परफेक्ट बनेंगे।
I hope आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई होगी। आप मेरे इस रेसिपी को ज़रूर ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। ये देखिए, मैंने सारे जामुन को चाशनी के अंदर डाल दिया है और इस तरह से हल्के हाथ से थोड़ा हिला लेना है। बस आपको ध्यान रखना है कि हमारे जामुन जो है वो खुले नहीं रहने चाहिए, वो अच्छी तरह से चाशनी के अंदर डूब जाना चाहिए। अगर नहीं डूब रहे हैं तो आप चाशनी को छोटे बर्तन के अंदर ले लें, उसके बाद जामुन को डाल दें ताकि वो अच्छी तरह से डूब जाए। ये देखिए, सारे जामुन चाशनी के अंदर डूब गए हैं। बस अब हम इसका ढक्कन लगा देंगे और लगभग दो घंटे के लिए इसे ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि हमारा ये जामुन जो है चाशनी को अच्छे से एब्जॉर्ब कर ले। उसके बाद हम इसे सर्व करेंगे। ये देखिए, दो घंटे बाद, दो घंटे हो चुके हैं और आप देख सकते हैं कि हमारे जामुन ने जो है चाशनी को बहुत ही अच्छे से एब्जॉर्ब कर लिया है। आप लोग ये देखकर ही अंदाज़ा लगा पा रहे होंगे क्योंकि हमारे जामुन जो है काफ़ी रसीले दिख रहे हैं और आप इसका कलर देख सकते हैं। देखकर कोई जज ही नहीं कर सकता कि ये जामुन जो है ब्रेड से बने हुए हैं। मैं आपको जूम करके बताती हूँ। ये देखिए कितने यमी, कितने टेम्पटिंग लग रहे हैं ये। बहुत ही यमी, बहुत ही टेस्टी जामुन बने हैं हमारे। जब भी आप जामुन को सर्व करें तो आप इसके ऊपर से चाशनी ज़रूर डालें, इससे ये और भी ज़्यादा रसीले लगेंगे, बहुत ही टेस्टी लगेंगे। अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं और आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस ज़रूर कीजिएगा ताकि अगले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। और मैं आपके लिए इसी तरह की अच्छी अच्छी रेसिपीज़ लाती रहूँगी और बहुत जल्द मिलूँगी आपसे अगली रेसिपी के साथ। उससे पहले मैं आपको ये एक जामुन जो है तोड़ के बता देती हूँ कि ये अंदर से किस कैसे बने हैं। ये देखिए, ये कितना यम्मी, कितने टेस्टी, कितने रसीले लग रहे हैं। रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। बहुत जल्द मिलूंगी आपसे अगली रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय, thank you.